नमस्कार दोस्तों आईएफएल सिक्योरिटीज़ में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे weekly outlook equity, commodity and currency का। इसमें हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि पिछले हफ्ता मार्केट का कैसा रहा और आने वाले हफ्ते में क्या महत्वपूर्ण लेवल रह सकते हैं, कैसा मार्केट का ट्रेंड हो सकता है और क्या इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकते हैं। अगर हम सबसे पहले शुरुआत करें equity मार्केट से, तो हमने देखा कि equity मार्केट लाल रंग में बंद होती हुई देखी गई। सेंसेक्स करीबन 1.73 परसेंट की गिरावट के साथ उनसठ हज़ार छः सौ छत्तीस के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। वहीं निफ्टी करीबन 1.87 परसेंट की गिरावट के साथ सत्रह हज़ार सात सौ चौंसठ के स्तर पर बंद होती हुई देखी गई। हमने देखा equity मार्केट में काफ़ी वॉलेटिलिटी पिछले हफ्ते देखी, जहां पर हमने देखा यूएस के ख़राब आंकड़े आने की वजह से वहां पर गिरावट देखने को मिली। साथ में हमने देखा है कि मार्केट हायर लेवल पर सस्टेन नहीं कर पा रही थी, तो एक सेलिंग प्रेशर यहाँ पर आता हुआ देखा गया। हालांकि अगर हम मार्केट को टेक्निकल चार्ट्स पर इवेल्युएट करें तो वहाँ पर ऐसा कोई नेगेटिव फैक्टर देखने को नहीं मिला कि जिससे हम ये बोलें कि आने वाले समय में मार्केट में नेगेटिव ट्रेंड देखने को मिल सकता है। हालांकि छोटी-मोटी गिरावट यहाँ पर देखी जा सकती है, मगर जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन है करीबन 17,400 से लेकर 17,100 के बीच, हमें लगता है कि यह मार्केट के लिए इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल रहेंगे। रेजिस्टेंस लेवल मार्केट के लिए 18,150 और 18,480 का रहेगा। हमारा मानना है कि मार्केट आने वाले दिनों में इसी रेंज में मूव कर सकती है। हालांकि मार्केट का जो ट्रेंड है वो अभी पॉजिटिव है, तो थोड़ा बहुत डिप अगर मिलता है तो हमारी सलाह है कि खरीदारी का ट्रेड बनाया जा सकता है। तो equity मार्केट में हमारा व्यू है कि मार्केट के अंदर लोअर लेवल पर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। वहीं अगर हम, हम कमोडिटी मार्केट की बात करें तो gold के अंदर हमने एक मामूली गिरावट करीबन 0.99 परसेंट की गिरावट के साथ gold के लेवल अड़तालीस हज़ार आठ सौ अट्ठाईस के स्तर आते हुए देखे। इंटरनेशनल मार्केट में भी करीबन 0.98 परसेंट की गिरावट के साथ 1845 के स्तर देखने को मिले। हमने देखा था पिछले हफ्ते gold करीबन 1880 डॉलर के स्तर को छूता हुआ देखा गया, वहाँ से एक प्रॉफिट बुकिंग आती हुई देखी गई। gold के लिए महत्वपूर्ण लेवल अड़तालीस हज़ार चार सौ, अड़तालीस हज़ार एक सौ रहेगा। रेजिस्टेंस करीबन उनचास हज़ार तीन सौ से लेकर उनचास हज़ार सात सौ पचास तक हो सकता है। अगेन पेंडेमिक की वजह से दोबारा से हम देखें तो कोरोना वायरस के केस बढ़ते हुए दिख रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में, यूरोप में दोबारा से लॉकडाउन की स्थिति आती हुई दिखाई दे रही है, जिससे हमें लगता है कि gold के अंदर सेफ हेवन डिमांड देखने को मिल सकती है। इस बार अगर हम देखें तो फिजिकल मार्केट के अंदर gold सिल्वर की डिमांड की वजह से gold और सिल्वर को सपोर्ट मिल सकता है। हमें लगता है कि आने वाले हफ्ते में gold सिल्वर का ट्रेंड एक साइडवेज टू अप रहेगा। यहाँ पर भी लोअर लेवल पर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। सिल्वर हमने देखा करीबन 2.37 की गिरावट के साथ पैंसठ हज़ार पाँच सौ छप्पन के स्तर पर बंद होती हुई देखी गई।
यहाँ पर जो महत्वपूर्ण सपोर्ट है चौंसठ हज़ार सात सौ से लेकर चौंसठ हज़ार और रेजिस्टेंस सड़सठ हज़ार से लेकर सड़सठ हज़ार आठ सौ। हमें लगता है कि सिल्वर के अंदर भी लोअर लेवल पर खरीदारी की देखी जा सकती है। फिजिकल डिमांड आने की वजह से और साथ में इंडस्ट्रियल डिमांड आने की वजह से सिल्वर को सपोर्ट मिल सकता है। हमारा मानना है कि gold और सिल्वर में अगले हफ्ते लोअर लेवल पर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। यहाँ पर ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा तो हमें लगता है कि अगले हफ्ते में gold और सिल्वर में ट्रेंड पॉजिटिव देखा जा सकता है। gold में जो टारगेट लेवल हम कर रहे हैं करीबन उनचास हज़ार पाँच सौ से लेकर उनचास हज़ार सात सौ का लेवल gold में देखने को मिल सकता है। सिल्वर में हम जो टारगेट कर रहे हैं करीबन सड़सठ हज़ार से लेकर सड़सठ हज़ार पाँच सौ तक के लेवल सिल्वर में देखने को मिल सकते हैं। वहीं अगर हम अब बेस मेटल की बात करें तो हमने देखा है कि बेस मेटल में गिरावट के साथ ट्रेड हुआ। कॉपर और जिंक और बाकी बेस मेटल सभी नेगेटिव टेरिटरी में बंद होते हुए देखे गए। कॉपर के भाव करीबन 1.41% की गिरावट के साथ 734.45 के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। यहाँ पर महत्वपूर्ण सपोर्ट 725 और 710 रहेगा, रेजिस्टेंस 745 और 760 रहेगा। हमने यहाँ पर यह भी देखा है कि लोअर लेवल से मार्केट काफ़ी रिकवर होता हुआ देखा गया। तो कॉपर के अंदर हमारा व्यू है कि यहाँ पर सपोर्ट लेवल पर खरीदारी की जा सकती है। यहाँ पर अगर हम अगले हफ्ते का टारगेट देखें तो हमें लगता है कि ऊपर में टारगेट करीबन 745 से लेकर 750 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं। जिंक की अगर बात करें तो जिंक करीबन 3.93% की गिरावट के साथ दो सौ छियासठ पॉइंट तीस के स्तर पर बंद होता हुआ देखा गया। यहाँ पर भी अगर हम देखें तो ट्रेंड थोड़ा साइडवेज टू डाउन देखने को लग सकता है। यहाँ पर सपोर्ट 255 से लेकर दो सौ सैंतालीस, रेजिस्टेंस 274 से लेकर दो सौ बयासी। हमें लगता है कि यहाँ पर थोड़ा सेलिंग प्रेशर आ सकता है। तो हफ्ते के पहले दिनों में हमें लगता है कि यहाँ पे कुछ गिरावट के साथ ट्रेड हो सकता है और अंतिम दिनों में यहाँ पर रिकवरी मोड देखने को मिल सकता है। तो हफ्ते के शुरुआती में हमें लगता है कि यहाँ पर बिकवाली के साथ ट्रेड लेना चाहिए, जो कि भाव नीचे करीबन 250-255 तक आ सकता है, जो कि एक महत्वपूर्ण स्तर लेवल है। वहाँ से हमारा व्यू है कि वहाँ पर दोबारा से अगेन खरीदारी की जा सकती है और ऊपर में भाव अगेन आपको 270 से लेकर 274 तक मिल सकते हैं। तो दो साइड का ट्रेड जिंक में किया जा सकता है। बाकी बेस मेटल में भी हमारा व्यू है कि मार्केट एक रेंज बाउंड रहेगा, तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल के बीच बाकी बेस मेटल में ट्रेड ले सकते हैं। अगर अब हम crude oil की बात करें, जो कि एक इंपॉर्टेंट कमोडिटी साबित हुआ, हमने देखा crude के भाव अगेन इस हफ्ते भी करीबन मोर देन 4% की गिरावट के साथ पाँच हज़ार छः सौ उनहत्तर के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट चौवन सौ पचास और बावन सौ का रहेगा, रेजिस्टेंस अट्ठावन सौ से लेकर छः हज़ार पचास तक हो सकता है। हमने इंटरनेशनल मार्केट में देखा है डब्ल्यू टी I के भाव करीबन सतहत्तर डॉलर तक और ब्रेंट करीबन अस्सी डॉलर तक देखा गया। इन्फ्लेशन की वजह से यूएस, चाइना और अदर एशियन कंट्री सप्लाई बढ़ाने की डिमांड कर रही हैं और हमने देखा है कि काफ़ी कंट्रीज़ अपने स्ट्रेटेजिक crude रिजर्व से crude को रिलीज़ करने की बात कर रही हैं। साथ में हमने ये भी देखा है कि यूएस मार्केट के जो oil रिग्स काउंट हैं वो बढ़ते हुए दिखाई दिए हैं, जिससे कहीं ना कहीं gold crude की आने वाले दिनों में सप्लाई बढ़ सकती है। हालांकि पेंडेमिक बढ़ता हुआ दिख रहा है, तो वहाँ पर एक ये भी है कि crude की जो डिमांड है पेंडेमिक बढ़ने की वजह से, लॉकडाउन लगने की वजह से crude की डिमांड अगेन गिरावट के साथ देखने को मिल सकती है। तो हमारा व्यू है कि crude के भावों में अभी अगेन एक गिरावट के साथ ट्रेड होता हुआ दिखाई दे सकता है।
यहाँ पर हमारा मानना है कि crude के भाव आने वाले दिनों में चौवन सौ से लेकर चौवन सौ पचास के स्तर को छू सकते हैं और इंटरनेशनल मार्केट में डब्ल्यू टी I के लेवल नीचे करीबन बहत्तर डॉलर से लेकर तिहत्तर डॉलर तक और ब्रेंट करीबन पिचहत्तर डॉलर तक के लेवल को छू सकता है। तो अगले हफ्ते के लिए हमारा मानना है कि यहाँ पे बिकवाली के साथ ट्रेड लिया जा सकता है। वहीं अगर हम नेचुरल गैस की बात करें तो यहाँ पर हमने एक बढ़त बनते हुए देखी, करीबन चार परसेंट की गेंस के साथ नेचुरल गैस के भाव तीन सौ पचहत्तर चालीस के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर महत्वपूर्ण स्तर सपोर्ट लेवल 355, 335 रहेगा, रेजिस्टेंस तीन सौ पचानवे से लेकर 410 के बीच रहेगा। हमें लगता है कि नेचुरल गैस में विंटर सीजन की डिमांड आने की वजह से एक बाउंस बैक देखने को मिल सकता है। पिछले हफ्ते भी हमने लोअर लेवल से रिकवरी आते हुए देखी है। हमें लगता है नेचुरल गैस के भाव अगेन ऊपर में 400 के लेवल को छू सकते हैं, तो यहाँ पर बाय ऑन डिप्स की स्ट्रेटेजी यूज़ कर सकते हैं और भावों में खरीदारी की तरफ ट्रेंड आ सकता है। अब हम बात करेंगे फॉरेक्स मार्केट की। जैसा कि हमने पिछले हफ्ते भी बोला था कि यूएसडी आईएनआर एप्रिसिएशन के साथ ट्रेड हो सकता है, तो हमने देखा है कि पिछले हफ्ते 0.29% की गिरावट के साथ यूएसडी आईएनआर में ट्रेड हुआ और करीबन चौहत्तर पॉइंट इकतीस तक के लेवल देखने को मिले। यहाँ पर महत्वपूर्ण सपोर्ट 74 और नीचे करीबन 73.60 का रहेगा। रेजिस्टेंस 74.80, 75.10 हो सकते हैं। हमारा मानना है कि अगले हफ्ते यूएसडी आईएनआर में एप्रिसिएशन के साथ ट्रेड हो सकता है और नीचे भाव करीबन चौहत्तर से लेकर तिहत्तर पॉइंट अस्सी तक के लेवल को छू सकते हैं। तो ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव से यूएसडी आईएनआर में बिकवाली का ट्रेड बना सकते हैं, नीचे भाव तिहत्तर पॉइंट अस्सी तक के लेवल को छू सकता है। यूरो की अगर बात करें तो यूरो आईएनआर में हमने पिछले हफ्ते भी कहा था कि मार्केट एक नरमी के साथ ट्रेड हो सकता है, तो यहाँ पर अगेन गिरावट के साथ ट्रेड देखने को मिला और यूरो आईएनआर के भाव मोर देन वन परसेंट की गिरावट के साथ 84.40 के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। यहाँ पर अगेन ट्रेंड नेगेटिव आता हुआ दिख रहा है। यूरो आईएनआर में इंपॉर्टेंट सपोर्ट 84 और रेजिस्ट सपोर्ट 83.50 रहेगा। रेजिस्टेंस 85.10 से 85.50 के बीच रहेगा। हमारा मानना है कि यूरो आईएनआर में अगेन गिरावट के साथ ट्रेड हो सकता है और यहाँ पर 84 तक के लेवल देखने को मिल सकते हैं, तो यहाँ पर भी बिकवाली के साथ ट्रेड लिया जा सकता है। अब हम बात करें agriculture कमोडिटी की, तो यहाँ पर हमने देखा ग्वार के भाव इस हफ्ते करीबन 3.38% की गिरावट के साथ छः हज़ार दो सौ पिचासी के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। ग्वार सीड ग्वारगम में हमने गिरावट के साथ ट्रेड देखा है। हालांकि यहाँ पर अगर हम देखें तो भाव अब सपोर्ट लेवल के आसपास आते हुए दिखाई दे रहे हैं और हमने देखा है कि सपोर्ट लेवल पे आने के बाद अगेन एक फ्रेश बाइंग देखने को मिली है। हमारा मानना है कि अगले हफ्ते में यूरो ग्वार सीड और ग्वारगम के अंदर लोअर लेवल पर खरीदारी की जा सकती है। यहाँ पर सपोर्ट 6000 का रहेगा, रेजिस्टेंस 6750 का हो सकता है। हमारा मानना है कि ग्वार सीड के अंदर खरीदारी का ट्रेड बना के चल सकते हैं। टारगेट हमारा अगले हफ्ते के लिए 6500 के आसपास देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे लोअर लेवल पर खरीदारी की जा सकती है।
मसालों में अगर जीरे की बात करें तो जीरे के भाव अगेन मोर देन तीन परसेंट की तेज़ी के साथ सोलह हज़ार पाँच सौ पचास के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। हमारा मानना है कि आने वाले समय में जीरे और मसालों में अगेन तेज़ी देखने को मिल सकती है। यहाँ पर सपोर्ट सोलह हज़ार दो सौ से लेकर पंद्रह हज़ार सात सौ के बीच रहेगा। रेजिस्टेंस सत्रह हज़ार से लेकर सत्रह हज़ार तीन सौ के बीच रहेगा। यहाँ पर जो अगले हफ्ते हम टारगेट कर रहे हैं सत्रह हज़ार के लेवल को हम टारगेट कर रहे हैं। एक्सपोर्ट डिमांड बढ़ने की वजह से, सोइंग कम होने की वजह से भावों को अच्छा सपोर्ट मिल सकता है, तो यहाँ पर भी खरीदारी की जा सकती है। अगेन अगर हम एडिबल ऑयल्स की बात करें तो हमने पिछले हफ्ते भी तेज़ी का इंडिकेट किया था और इस हफ्ते भी हम तेज़ी की तरफ ही आते हुए दिख रहे हैं। हमें लगता है कि soyabean के भावों में अगेन हम तेज़ी आते हुए देखेंगे। पिछले हफ्ते soyabean के भाव मोर देन नौ परसेंट की तेज़ी के साथ छः हज़ार छियासठ के स्तर पर बंद होते हुए देखे गए। हमें लगता है कि soyabean और बाकी एडिबल oil में तेज़ी के साथ ट्रेड हो सकता है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट सपोर्ट पाँच हज़ार आठ सौ से लेकर पाँच हज़ार पाँच सौ पचास का रहेगा। रेजिस्टेंस छः हज़ार तीन सौ से लेकर छः हज़ार छः सौ पचास का हो सकता है। यहाँ पर जो टारगेट है अगले हफ्ते के लिए छः हज़ार तीन सौ तक का देखने को मिल सकता है। हमें लगता है एडिबल oil में अगले हफ्ते के लिए खरीदारी के साथ ट्रेड हो सकता है। तो ये था दोस्तों वीकली हालचाल जो कि हमने यहाँ पर equity commodity करेंसी पर जिक्र किया। हमारा मानना है कि अगले हफ्ते मार्केट थोड़ी वॉलेटाइल हो सकती है, क्योंकि जिस तरीके से तीन कानून, कृषि कानून रद्द होते हुए देखे गए हैं तो मार्केट में थोड़ा सी वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। आशा करते हैं आपको ये पसंद आएगा। इसी के साथ इसी तरीके से हमारे साथ बने रहिए। अब I F L का जो ट्रेडिंग अकाउंट है उसको एक्टिव कीजिए, कमोडिटी करेंसी में ट्रेडिंग जारी रखिए और अपने पोर्टफोलियो को नई राह दिखाते रहिए। धन्यवाद।